नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र, Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मीन लगन के लिए नवंबर 2020 का संपूर्ण राशिफल। कैसे होंगे ग्रह योग, कैसे होंगे ग्रहों के राशांतर और वो आपके राशि पर किस प्रकार से परिणाम करने वाले हैं, कौन से निर्णय आपको लेने हैं, कौन से निर्णय आपको टालने हैं, आपका स्वास्थ्य किस प्रकार किस प्रकार का होगा, आपके जो आर्थिक स्तर है वो किस प्रकार का होगा, आपका अगर कौटुंबिक स्वास्थ्य है वो किस प्रकार का होगा, लव लाइफ किस प्रकार की होगी, अगर आपका विवाह हुआ है तो वैवाहिक जीवन किस प्रकार का होगा, आपका करियर किस प्रकार का होगा, सभी के बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर सभी जो बारह लगन हैं, मेष लगन से लेकर मीन लगन तक, उनके संदर्भ में वीडियो अपलोड हो चुके हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो चलिए आज के वीडियो में हम शुरुआत करते हैं नवंबर 2020 के लिए मीन लगन का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले इस महीने में जो दीपावली का जो फेस्टिवल आ रहा है, उस फेस्टिवल के लिए अपना ये जो संपूर्ण परिवार है Brahmandsiddhi Astro, इस परिवार की ओर से आप सब सभी को ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि मीन लग्न होता क्या है, कैसे जाना जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मीन लगन हमारे हमने एक कुंडली ड्रॉ की है। तो इस कुंडली में बारह खाने हैं, उसे घर भी कहा जाता है, भाव भी कहा जाता है या फिर स्थान भी कहा जाता है। तो यह जो भाव है या फिर स्थान है, इसे प्रथम भाव कहा जाता है या फिर ज्योतिषीय भाषा में इसे लगन स्थान भी कहा जाता है। अगर इस स्थान में बारह अंक है जो कि मीन राशि का है, तो आपके जो कुंडली होती है वो मीन लगन की कुंडली होती है। तो यह जो हम राशिफल बताने जा रहे हैं वो मीन लगन के लिए ही है। तो सबसे पहले हम देखेंगे स्वास्थ्य के बारे में। स्वास्थ्य के बारे में अगर देखा जाए तो आपका जो स्वास्थ्य है वो पिछले करीबन एक से सवा महीने से इतना अच्छा नहीं चल रहा है। छोटे स्ट्रेस वगैरह बहुत ज़्यादा आपको हो रहा है। पंद्रह बीस दिनों से शारीरिक स्वास्थ्य भी अपना आपका इतना अच्छा नहीं चल रहा है। लेकिन ये जो बात है वो करीबन सोलह सत्रह तारीख के बाद, मतलब इस महीने के सोलह सत्रह तारीख के बाद कई महीने में नॉर्मल होते हुए नजर आएगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात स्ट्रेस, क्योंकि आपका जो लगन है वो स्ट्रेस जल्दी ले लेता है। छोटी मोटी बातों का असर आपके पर, आपकी मानसिकता पर बहुत गहरे हो जाता है। तो वो जो बात है सोलह सत्रह तारीख के बाद कई मायनों में नॉर्मल होते हुए नजर आएगा। हालांकि एक बात तो है, आप बहुत ज़्यादा एक्टिव भी हो चुके हो, लेकिन स्ट्रेस के वजह से आप ज़्यादा एक्टिव हो चुके हो। हालांकि आपका जो लगन है या फिर जो आपकी जो कुंडली है वो ज़्यादा एक्टिव नहीं मानी जाती है, लेकिन स्ट्रेस बहुत ज़्यादा है, रिस्पॉन्सिबिलिटी का काफ़ी ज़्यादा है, इसी वजह से आप बहुत ज़्यादा एक्टिव भी हो चुके हो। अब हम चर्चा करेंगे आपका जो आर्थिक स्तर उसके संदर्भ में। आर्थिक स्तर के बारे में अगर देखा जाए तो आर्थिक स्तर के संदर्भ में आपको इनकम तो हो रही है, लेकिन खर्चे भी ज़्यादा हो रहे हैं और इसी की वजह से आपका जो स्ट्रेस लेवल है वो बढ़ा हुआ है। लेकिन चिंता नहीं करना, जैसे मैंने शुरुआत में कहा सत्रह अठारह तारीख के बाद आर्थिक स्तर की ये जो प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन है कई मायनों में नॉर्मल होते हुए नजर आए, नजर आएगी और जिसे हम प्रत्यक्ष लाभ जिसे हम कहते हैं वो आपको काफ़ी अच्छे मिल जाएंगे। उसी प्रकार सत्रह अठारह तारीख के बाद का जो समय है आपको ईजी मनी वगैरह मिल जाएगी। हाँ कि हालांकि आपका जो लगन है वो लगन थोड़ा सा लकी माना जाता है। मतलब आपके लगन लगन के लिए या फिर आपकी लगन की जो कुंडली है उनके लिए कम मेहनत में आपको पैसे मिलते हैं या फिर लाभ मिलते हैं, तो उसी का अनुभव सत्रह अठारह तारीख के बाद भी आपको आने वाला है। अब हम चर्चा करेंगे आपका जो कौटुंबिक स्वास्थ्य है उसके संदर्भ में। कौटुंबिक स्वास्थ्य के बारे में भी अगर देखा जाए तो पिछले करीबन पंद्रह बीस दिनों से वो इतना अच्छा नहीं चल रहा है, लेकिन चार पाँच तारीख के बाद उसमें भी आपको काफ़ी अच्छा सुधार मिल जाएगा। उसी प्रकार चर्चा करेंगे आपका जो लव लाइफ है उसके संदर्भ में। लव लाइफ के बारे में बात करें तो वो वैसे अच्छे ही चल रहे हैं, इसमें कोई बड़ी दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं आ रही है। लेकिन इस महीने के, ये जो मैं तारीख आपको बताऊंगा अच्छी तरह से ध्यान में रखिए, इस महीने के सोलह सत्रह तारीख जो है वो आपके लिए थोड़ी प्रॉब्लम वाली हो सकती है। मतलब इन दिनों में आपके जो वैवाहिक जो जो आप आप जिनके प्रेम में हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है या फिर गलतफहमी हो सकती है, मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, तो उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक है। और करीबन बीस इक्कीस तारीख का जो समय उसमें भी छोटी मोटी बातों को लेकर जो आपका जो रिलेशनशिप का मामला है उसमें स्ट्रेस वगैरह आपके बढ़ सकते हैं, तो उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। हालांकि ये जो बातें हैं वो दो तीन दिनों के लिए रहेगी, लेकिन आपकी जो लगन है या वो बहुत ज़्यादा इमोशनल है, तो छोटी मोटी बातों को लेकर बहुत ज़्यादा सोचने वाला है और ख़ुद को लोनली बहुत समझता है, तो इसके ऊपर थोड़ा सा आप ध्यान दीजिए। इसी प्रकार अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। हालांकि आप पिछले बीस पच्चीस दिनों वो पच्चीस दिनों में वो इतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन इस महीने के चार पाँच तारीख के बाद उसमें काफ़ी अच्छा सुधार देखा जाएगा और आप दोनों में काफ़ी अच्छी हारमोनी भी देखी जाएगी। यदि उनको उनके स्वास्थ्य के बारे में छोटी मोटी समस्या है तो वो भी नॉर्मल होते हुए नजर आएगी चार पाँच तारीख के बाद। उसी प्रकार अगर आप आपने कोई किसी बड़ी योजना पर अगर काम कर रहे हो, हालांकि आपका जो लगन है वो रिस्क ज़्यादा नहीं लेता, लेकिन कभी-कभी अगर आप बिजनेस में हो, रिस्क लेना चाहते हो या फिर किसी बड़ी योजना के ऊपर काम कर रहे हो उसके संदर्भ में कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, तो वो जो बातें हैं सोलह सत्रह तारीख के बाद कई मायनों में नॉर्मल होती हुई नजर आएंगी, तो उसके संदर्भ में चिंता बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आप करियर के बारे में भी देखा जाए तो अगर आप नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो तो आपके बारे में भी कोई बड़ी दिक्कत या प्रॉब्लम बिल्कुल भी आपको नहीं आएगी। ये जो बातें हैं नॉर्मल होती हुई नजर आएंगे। उसी प्रकार आपको कुछ नए अपॉर्चुनिटी वगैरह भी मिल सकते हैं, तो करियर के संदर्भ में किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस आपको बिल्कुल भी नहीं आएंगे। उसी प्रकार मैं थोड़े ऐसे तारीख आपको बता देता हूँ जिसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है, जैसे कि सोलह से लेकर अठारह तारीख के बीच, मतलब मतलब सोलह, सत्रह, अठारह ये जो तीन तारीख है उसमें अगर आपका विवाह हुआ है तो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, तो ध्यान रखिए। उसी प्रकार जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो, व्यवसाय करते हो, वहाँ पर भी इसी प्रकार के कुछ अनुभव आपको मिल सकते हैं। उसी प्रकार छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस ये जो तीन तारीख है उसमें सेहत के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है और इन तीन दिनों में ट्रैवलिंग वगैरह नहीं करना। अगर ट्रैवलिंग करते हो तो आपको छोटी मोटी बातों को लेकर दिक्कत वगैरह आ सकती है, तो ध्यान रखिए। उसी प्रकार तेईस, चौबीस, पच्चीस ये जो तीन तारीख है, ये तीन तारीख आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगी, शुभ फलदायी होगी। अगर आप जॉबलेस हो या फिर अगर आप जॉब नए ढूंढना चाहते हो या फिर नए जॉब के जॉब सर्च में हो तो आपके जो तीन दिन हैं बहुत ही अच्छे और शुभ फलदायी हो गए। आपको नई जॉब वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है, जो कि आपके लिए काफ़ी अच्छी भी साबित होगी। तो ये दिन है इन इस महीने के, उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखिए। इसी प्रकार जिनका जन्म जनवरी और जुलाई के 18, 19, 20 तारीख को है, उनके लिए ये जो संपूर्ण महीना है नवंबर 2020 का बहुत ज़्यादा अशुभ फलदायी हो सकता है। किसी भी प्रकार के बड़े निर्णय नहीं लेना, ऐसे निर्णय ऐसे डिसीजन जिसकी वजह से आपकी जो लाइफ है वो टर्न हो सकती है, तो वो बिल्कुल नहीं लेना। उसी प्रकार जिनका जन्म अप्रैल और अक्टूबर के 18, 19, 20 तारीख है, उनके लिए भी मैं यही कहना चाहूँगा कि बड़े निर्णय नहीं लेना। अगर लेते हो तो उसमें चूकने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है, स्ट्रगल आपको करना पड़ सकता है। अगर आपको लेना ही है तो एक डेढ़ महीने के बाद उसके संदर्भ में विचार कर सकते हो। उसी प्रकार जिनका जन्म जून जून और दिसंबर के 10 और 11 तारीख को है, उनके लिए ये कहना चाहूँगा कि फंस जाने के, चीटिंग होने के, भ्रमित होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बनते हैं। मिस मतलब इन्वेस्टमेंट आपकी चूक सकती है, आपको दिया गया जो एडवाइस है वो चूक सकती है, आपने आपने जो भी काम हाथ में लिया है वो गलत हो सकता है, उसमें असफलता मिल सकती है। तो किसी भी प्रकार के वैसे बड़े काम नहीं करना, क्योंकि बुद्धि भ्रमित करने वाला कालावधि आपके लिए ये महीना साबित हो सकता है। उसी प्रकार ऐसे भी दिन है जिस ऐसे भी बर्थ डेट्स है जिनके लिए ये जो संपूर्ण महीना है वो बहुत ही शुभ फलदायी होगा। जैसे कि जिनका जन्म जनवरी और मई के 10 से लेकर 15 तारीख के बीच में है, मतलब 10, 11, 12, 13, 14, 15 और सितंबर के 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, इन तारीखों को जिनका भी जन्मदिन है उनके लिए ये जो संपूर्ण महीना है नवंबर 2020 का बहुत ही शुभ फलदायी होगा। उनके सभी जो रुके हुए काम है वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। जो विवाह करना चाहते हैं उनके लिए भी ये जो संपूर्ण महीना है वो काफ़ी अच्छा और शुभ फलदायी होगा। जिनको नौकरी नहीं मिल रही उनके लिए अच्छे जॉब अपॉर्चुनिटी वगैरह आ सकती है और कई अन्य जो क्षेत्र है उनके लिए भी आपके कोई रुके हुए काम है वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। तो ये जो संपूर्ण महीने जो मैंने बर्थ डेट्स गिनवाए उनके लिए काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। उसी प्रकार इस महीने की जो अमावस है वो चौदह पंद्रह तारीख को आ रही है और जो पूर्णिमा है वो तीस तारीख को आ रही है। तो पूर्णिमा और अमावस के दिन किसी भी प्रकार के बड़े निर्णय नहीं लेना। होता क्या है कि पृथ्वी के प्रति चंद्रमा और सूर्य का जो आकर्षण होता है वो काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है और हमारी जो भावनाएं होती है वो ज़्यादा तीव्रतम होती है और उसी के चलते हुए अगर हम कुछ निर्णय लेते हैं वो तो वो निर्णय चूकने की संभावना ज़्यादा होती है अमावस और पूर्णिमा के दिन। तो इससे किसी भी प्रकार के बड़े निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। तो दोस्तों ये था मीन लगन के लिए नवंबर 2020 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस किस तरह से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।